बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश रहो, आबाद रहो अपने अपने घरों में, अपनी फैमिली, बच्चे, बुज़ुर्गों के साथ। आमीन। आज हम बना रहे हैं ब्रेड पकौड़ा, डबल रोटी के पकौड़े या कबाब, जो नाम अच्छा लगे वो रख लो। इसलिए मैंने लिया है मैदा, काली मिर्चें, ज़ीरा और चाट मसाला, एक प्याज, एक टमाटर, Shimla mirch एक, और ये चार ब्रेड स्लाइस हैं। मैंने किनारे नहीं काटे हैं, ऐसे मैंने ले लिए हैं। इनको हम आधा गिलास, एक गिलास पानी डाल के भिगो देंगे ताकि थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। वेजिटेबल हम काट लेंगे। प्याज मैंने कट कर लिया बारीक वाला, अब Shimla mirch काट लेंगे। ब्रेड हमारी बिल्कुल भीग गई, सॉफ्ट हो गई है। इसको हम अच्छी तरह निचोड़ के निकाल लेंगे एक बाउल में। अब हमें इसमें सब्जियां ऐड कर देंगे, टमाटर, प्याज, Shimla mirch। अब ये मैंने मैदा मिला दिया एक बड़ा चम्मच, ये काली मिर्चें हाफ टी स्पून, चाट मसाला हाफ टी स्पून, ज़ीरा हाफ टी स्पून, एक अंडा है जो हम अलग से तोड़ के फिर डालेंगे। अंडा मैंने तोड़ के फेंट लिया है, अब थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे। अब इस मिक्सचर को हम लोग बिल्कुल अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, डो बना लेंगे। मैंने नमक डाला है टू टेस्ट।
अब अच्छी तरह मिक्स कर लें। हाथ मैंने अच्छी तरह धो लिए थे, फ्लेम मैंने ऑन कर लिया है। ऑयल मैंने रख दिया है, कम रखा है, डीप फ्राई नहीं करेंगे, शैलो फ्राई करेंगे। आप चम्मच की मदद से आहिस्ता आहिस्ता डालें। अभी जगह है, एक और डाल देंगे। एक तरह से बिल्कुल जब कलर आ जाए फिर हम इसको पलटा देंगे। ये हमारा पक गया है एक तरफ से। कलर देखें, खूबसूरत कलर आया है। इसी तरह आप सारे बना लें। शाम की चाय के साथ जैसे भी आपका दिल करे। आप नाश्ते में भी ले सकते हो क्योंकि ब्रेड है, इसके साथ अच्छी सी चाय बना लें। ये हमारे सारे बन गए हैं। ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। मुझे दुआ में याद रखें। अपना अपने घर वालों का सबका ख्याल रखें। आप केचप के साथ, रायते के साथ जैसे भी आपका दिल करे। ग्रीन चटनी बना लें, हरी मिर्चों वाली, पुदीने वाली। ये देखें, बहुत सॉफ्ट और मज़े के हैं। रेसिपी देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।